Hello friends, welcome to my channel. मैं स्मिता और आज मैं आपके साथ
करेले से बनने वाली दो रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूंगी। ये बहुत ही डिलीशियस बनती हैं। अगर आप करेला पसंद करते हैं तो मैं आपको ये बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि ये करेले की रेसिपीज़ कड़वी नहीं होंगी। ये कड़वी होंगी बट इसके साथ ही काफ़ी टेस्टी भी होंगी, बहुत ही हेल्दी होंगी रेसिपीज़ ये, क्योंकि करेले का अगर कड़वापन ही आप निकाल देंगे या आप उसमें नमक डाल के उसका पानी हटा देंगे तो फिर उसमें कोई गुण रह नहीं जाएंगे करेले वाले। फिर आप चाहे कितना भी करेला खाएं वो उतना यूज़फुल नहीं रहता है। तो आप करेले को अपनी डाइट में थोड़ा ही शामिल करें, बट उसे जिस फॉर्म में वो रॉ फॉर्म में होता है उसी तरह आप उसे यूज़ करें, उसका कोई पानी नहीं निकालें, क्योंकि जब डायबिटीज़ हो जाता है फिर आपको करेले का जूस भी पीना पड़ जाता है, क्योंकि करेला ही एक ऐसी चीज़ है जो इंसुलिन को एक्टिवेट करता है, हमारे कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, बीपी को रेगुलेट करता है। तो जब इतने सारे गुण इसमें हैं तो मेडिसिन खाने की बजाय अगर आप करेला थोड़ा सा डाइट में इंक्लूड कर दें तो आपको सारे फ़ायदे मिल सकते हैं। तो आज के वीडियो में जो आपके साथ दो रेसिपी शेयर कर रही हूँ उसमें पहली है करेले के चिप्स। और ये करेले के चिप्स हम बेक करेंगे, इनको हम फ्राई नहीं करेंगे। थोड़े बहुत मसाले इसमें ऐड करेंगे ताकि इसमें थोड़ा चटपटा टेस्ट आए और ये खाने में काफ़ी अच्छे लगे। और ये चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आप थोड़ी क्वांटिटी में बनाएं और गर्मा गर्म बना के इन्हें खाएं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। अगर आप करेला पसंद करते हैं तो फिर आपके ये फेवरेट होने वाले हैं, क्योंकि इसमें ऑयल भी बहुत कम लगता है। इसी तरह जो दूसरी रेसिपी है उसको मैं बना रही हूँ स्टार फ्रूट के साथ में, जो खट्टे टेस्ट में होता है तो वो उसके खट्टे टेस्ट को बैलेंस करेगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपीज़ पसंद आएंगी। अगर आपको पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहली रेसिपी है करेले के बेक्ड चिप्स। ये बहुत आसान है बनाना और बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये फ्रेश करेले लिए हैं और आप इनको पतले वाले लें जिनमें बीज थोड़े से कम हों, और उन्हें इस तरह से पतले पतली स्लाइस में मैंने कट कर दिया है। तो हल्का सा स्लांट इन्हें काटा है ताकि इनकी लंबी लंबी स्ट्रिप्स बन जाए। इसमें मैंने एक चम्मच नमक मिला के इसे इसी तरह छोड़ दूंगी एक घंटे के लिए, या फिर आप ज़्यादा भी छोड़ सकते हैं। नमक डालने से इसमें जो पानी होता है वो निकल आता है और उस पानी को भी हम फेंकेंगे नहीं, उसका हम यूज़ करेंगे। तो एक घंटे के लिए मैंने इसे इस तरह से रख दिया है और आप देखेंगे कि थोड़ा-थोड़ा पानी आपको प्लेट में दिखेगा।
अगर आपसे ज़्यादा छोड़ते हैं और ज़्यादा नमक डालते हैं तो उसमें पानी थोड़ा ज़्यादा निकलता है। इसके ऊपर ही हम जो पानी है इसी का यूज़ हम मसालों को मिक्स करने के लिए करेंगे। तो मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और फिर इसके ऊपर मैंने दो से तीन चम्मच ड्राई बेसन के डाले हैं। खटास के लिए मैंने डाला है अमचूर पाउडर वन फोर टी स्पून, थोड़ी सी टर्मरिक या हल्दी डाली है, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर। आप अनारदाना का यूज़ कर सकते हैं, लेमन जूस का यूज़ कर सकते हैं, तो जिस तरह का भी आपका टेस्ट है आप उस तरह से कर सकते हैं। और यहाँ पर ये सारा मसाला मिक्स करने के लिए जो करेले का पानी निकला था उसी का मैंने यूज़ किया है। अगर आपको नहीं कड़वा पसंद तो आप पानी हटा सकते हैं और इसमें यूज़ कर सकते हैं हल्का सा पानी का हाथ और उससे फिर ये मसाला मिक्स करें। यहाँ पर ये मुझे थोड़ा सा बेसन कम लगा तो मैंने थोड़ा सा ऐड किया है और एक स्पून मैंने इसमें ऑयल डाला है ताकि इसमें थोड़ा सा क्रंच और ग्लेज आए ऊपर से। यहाँ पर मैंने ये बेकिंग शीट ट्रे के ऊपर रख दी है और अवन को मैंने प्री हीट किया है टेन मिनट के लिए। और आप देख सकते हैं ये करेले मैंने बहुत ज़्यादा कोट नहीं किए हैं, जस्ट एक फ्लेवर इसके ऊपर आ जाए उतना ही किया है। आप इनको प्रॉपरली बेसन के गोल में डिप करके भी इस तरह से बेक कर सकते हैं, वो भी इक्वली टेस्टी लगते हैं। बट मैं करेले को इस तरह ही इंजॉय करती हूँ तो मैं इसी तरह बना रही हूँ। तो आप उस तरह ट्राई कर सकते हैं या सिंपल इस तरह रख सकते हैं। आप इनको जितना मर्जी तीखा चटपटा बना सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर प्री हीटेड अवन में मैंने रख दिए हैं करेले बेक होने के लिए। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऊपर और नीचे की दोनों रॉड ऑन की हैं, साथ में मैंने इसे लगाया है ट्वेंटी मिनट के लिए बेक करने के लिए। और आप बीच में टेन टू फिफ्टीन मिनट में एक बार चेक करें, इन्हें हिला लें। अगर ये हल्का सा क्रिस्प हो चुके हैं तो आप इस टाइम निकाल सकते हैं। मुझे अब इनको लगेगा थोड़ा सा टाइम और, तो मैं पाँच मिनट इनको हिलाने के बाद फिर से रखूँगी। और पाँच मिनट बाद ये करेले मेरे बिल्कुल क्रिस्प हो चुके हैं। गरम-गरम करेलों पे मैं डाल रही हूँ चाट मसाला, इसको और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए। और अब यही शीट को मैं उठा लूँगी और उसको अच्छे से एक बार अच्छा शेक दे देंगे ताकि ये जो मसाला है ये करेले में मिक्स हो जाए। और ये गर्मा गर्म करेले बिल्कुल रेडी हैं सर्व करने के लिए। आप इस तरह के चिप्स अगर फ्रेश बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा वो टेस्टी भी लगते हैं। और आपने देखा, आप इसकी थोड़ी सी प्रिपरेशन करके रखें तो विद इन ट्वेंटी मिनट जब तक आपकी चाय बन रही है ये करेले के चिप्स भी रेडी हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं ये कितने क्रिस्प हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। और ये मसाला मैंने अपनी चॉइस के हिसाब से कम रखा है, आप चाहे तो इन्हें कोट कर सकते हैं बेसन के साथ में, और जो भी तीखा मसाला आप डालना चाहें वो इसमें डाल के उनको और भी ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बना सकते हैं। आप इनको बहुत ज़्यादा क्रिस्प करना चाहते हैं तो थोड़ा सा और देर रख सकते हैं, कम करना चाहते हैं तो जल्दी निकाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं कि आप किस तरह का टेस्ट करेलों का चाहते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और बनाकर मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
सेकंड जो रेसिपी है वो करेले की एक सब्जी है जिसे मैंने कंबाइन किया है कमरख के साथ में, यानी कि स्टार फ्रूट के साथ में। स्टार फ्रूट का टेस्ट होता है बिल्कुल खट्टा और करेला होता है कड़वा, तो इन दोनों को जब आप असेंबल कर देंगे तो बहुत ही यूनिक सा टेस्ट निकल कर आता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से करेलों को गोल कट किया है, थोड़े से करेलों को ग्रेट कर दिया है। तो ये चार से पाँच करेले मेरे पास थे और एक अनियन को मैंने स्लाइस कर दिया है। और जो स्टार फ्रूट है उसको मैंने इसी तरह के स्टार शेप में रखा है, जो देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल भी लगेगा सब्जी में, क्योंकि सब्जी अपीलिंग लगनी चाहिए तभी खाने में भी अच्छी लगती है। तो इस तरह से ये सारी चॉपिंग और कटिंग मैंने की है। अब मैंने कढ़ाई को हीटअप किया है। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी इसके लिए मस्टर्ड ऑयल, और ऑयल भी बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना है, हमने इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जस्ट हल्के से ऑयल में ये सब्जी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल को गर्म करने रखा, फिर मैंने उसमें डाल दिया है जीरा। जीरा जैसे ही क्रैकल होगा इसमें हम अनियन फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर ये सब्जियाँ अलग-अलग शेप और साइजेस में हैं, तो इनको डिफरेंट टाइम में हम डालेंगे, उनके कुकिंग टाइम पे डिपेंड करता है कि हम सब्जी को कैसे फ्राई करते हैं। तो सबसे पहले मैंने सूखी लाल मिर्च डाली है इसमें, और फिर मैं अनियन को थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। इनका हल्का सा ट्रांसलूसेंट जब ये हो जाएंगे फिर इसमें बाकी की चीज़ें हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर अनियन को इस तरह से मैंने फ्राई कर लिया है, और इस सब्जी में अनियन मैंने जस्ट एक कट किया है। आप अगर ज़्यादा डालना चाहें तो आप ज़्यादा भी अनियन को ऐड कर सकते हैं, तो उससे पूरी सब्जी का टेस्ट बैलेंस हो जाता है। और अब सेकंड मैं इसमें डाल रही हूँ जो मैंने ग्रेट किया है करेला। तो ये जो ग्रेट किया हुआ है इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है, तो ये अनियन को कुक करने में भी हेल्प करेगा। तो बस इसको भी अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे सारी सब्जियों को स्टेप बाय स्टेप डाल रहे हैं और उनको अच्छे से भून रहे हैं ताकि उसमें क्रंच बना रहे। तो इस तरह से ये सब्जी भी भुन गई है। इसके बाद हम जो मोटे पीसेस हमने कट किए हैं करेले के, वो हम इसमें ऐड करेंगे। स्टार फ्रूट को हम सबसे आखिरी में डालेंगे ताकि वो पीस पूरा बना रहे उसका और देखने में भी अच्छा लगे, साथ में उसका टेस्ट भी आए। क्योंकि अगर हम अभी डाल देंगे तो उसमें पानी ही होता है इस फ्रूट में, तो सारा पानी निकल के सब्जी में चला जाएगा। तो यहाँ पे इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है इन दो सारी चीज़ों को। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मैंने अभी नमक डाला है। नमक से जितना भी करेले में पानी होगा वो निकल जाएगा और करेला भी कुक हो जाएगा। उसके बाद मैंने देगी मिर्च डाली है, धनिया पाउडर, ये आप टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें, मैंने वन वन टीस्पून डाला है। चुटकी भर मैंने हल्दी डाली है इसमें, और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। कमरख का खट्टापन तो है ही, बट सब्जी में एक जो खट्टापन रहेगा वो अमचूर की वजह से रहेगा। और कमरख को हम लास्ट में इसलिए डाल रहे हैं ताकि वो फ्रूट की तरह रहे और जो बहुत ज़्यादा पानी इसमें से आ जाएगा वो नहीं हो, क्योंकि फ्रूट में अधिकतर पानी होता है, फिर ये मैशी हो जाएगा और फिर इसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर इसको सब्जी भूनने के बाद मैंने ऐड किया है और अब सारे मसालों के साथ इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस इसके बाद इसे हमें लिड से कवर कर देना है, लेकिन यहाँ पे भूनने का स्टेप आप मिस नहीं करें, हर चीज़ को अच्छे से फ्राई करें।
लिड से कवर करने के बाद भी आप बीच बीच में इसको चेक करते रहें और हिलाते रहें और जिस तरह से इसमें से पानी निकलता रहेगा ये सब्ज़ी कुक होती रहेगी। तो आँच को बिल्कुल स्लो रखें, इन सब्जियों में जो भी मॉइस्चर होगा उसी से ये सब्ज़ी कुक हो जाएगी। तो पाँच से दस मिनट में ये सब्ज़ी रेडी हो जाएगी, करेले सॉफ्ट हो जाएंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिस्प चाहते हैं तो आप ऑयल की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ इसी तरह इस सब्ज़ी को पसंद करती हूँ। तो आप देखेंगे थोड़ी देर में सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो गई हैं और ये मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई में बनाई है, बट आप नीचे देख सकते हैं एकदम क्लीन है कढ़ाई। बस आप आंच का ध्यान रखें, हल्का सा अगर आपको लगता है तो पानी के छींटे लगा सकते हैं। इस तरह से ये सब्ज़ी रेडी हो जाती है और यकीन मानिए ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। अगर आपको शुगर वगैरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसमें खटास को बैलेंस करने के लिए हल्का सा जैगरी डाल सकते हैं, वो भी टेस्ट को काफ़ी अच्छा इन्हांस कर देता है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.